करिया बई उनके साथ गड़बंदन करना सही है मैं उनसे पूछना चाहता हूँ हिंदुत्व को जो आईसेस कहते हैं बोको हराम कहते हैं वो सही है और मैं उनसे पूछना चाहता हूँ नवाब मलिक जिसके सुप्रीम कोट तक संपर्क जो दाओद इबराहिम के साथ अब लगभग साबित ही हो चुके प्रथम दिर्ष्टिया वो बिलकुल सही है उस पर सेडिशन नहीं लगना चाहिए और सेडिशन इस पर भी नहीं लगना चाहिए कि किस प्रकार से मतीन शेकानी ने खुले मंच से महराष्टा को ये कानून व्यवस्ता को चुनौती दी थी कहा था छेडेंगे तो छोडेंगे नहीं तो इस पिएफाई के कारेकरता पर सेडिशन महराष्टा की सरकार ने नहीं लगाया पर तो मैं बताता हूँ आपको ये संगत का असर है जो कॉंग्रस पार्टी शीराम को नहीं मानती आज अगर हनुमान चालिसा मोली जाती है तो राम भक्तों को तो कोई परिशानी नहीं होगी जो भूत पिशाच है जो रावण है उन्हीं को परिशानी होती है जो हनुमान चालिसा के लिए आज इस प्रकार से डरते हैं वो उनीके संगती है जो राम जी के अस्तित्व को नकारते थे जो राम सेतु को तोड़ने की साज़े शरचे थे जो हिंदु को टेररिज्म से जोड़ने वाले लोग है तो इस संगत में आज शिरसेना का ये स्तर हो चुका है पर मैं उनसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ आज अगर फैमिता जी भी जुड़ रही है तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ फैमिता जी पहले तो आप नमाज का जो पूरा नमाज पढ़ना चाहती है प्रधानमती का घर के बाहर निवास के बाहर पहले मस्जिदों में मुस्लिम महिलाओं को तो नमाज पढ़ने का अधिकार दिलवा दिजिए पूना से एक दमपती सुप्रीम कोड गया है कि नमाज पढ़ने मिले महिलाओं को तो मैं चाहता हूं कि क बूत पिशाच किसे कह रहे हैंगे? ऐक सानसत कहती हैं, अमरावती से कि माहा राष्ट के मुक्हे मंत्री जब से बने है तब से साढहे साथी लगी है, अरे ये भासा है? मुक्हे मंत्री के लिए? साढहे साथी जैसे सब्द का प्रियोक करना? उसके बाद जब आप पर करवाई होती है तब चीक-चीक कहती है अन्याय हो रहा है मुंबई पुलिस ने अन्याय किया है लेकिन जब मामला हाई कोर्ट में गया तो मैं धन्यवाद देता हूं आदर्णी कोर्ट को उन्होंने कहा नहीं मुंबई पुलिस ने जो करवाई की है बिलकुल उचित की है और 100% सही की है तो देखी अमन भाई या देश कानून से चलता है या देश कोई भारती जनता पार्टी के नीती से नहीं चलेगा ठीक है उनके पास पुर्ण बहुमत की सरकार है केंडर में उनकी अच्छी कासी संख्या है लेकिन यह जो विवाद अनन्द भाई पता है सवाल कया है अनन्द यह बात घिक है अजब हाइक ने बोला है और लीगाल लीगाल एसपेक्ट्स है कि पब्ली किसी प्राइवेटब्टि में जाकर थोड़ी ना थोडी ना अनुमान ना चाहते हैं जो हमारे महाराष्टा में आरजक्ता फैलाना चाहते हैं सरकार को अस्तिर करना चाहते हैं हनुमान 40 से कोई प्रॉब्लम नहीं है ना हनुमान 40 से किसको मैं तो अभी बोल रहा हूं कि जय हनुमान ग्यान गुंसागर जय कफिस्ति उन लोग को जागर राम दूत अत्लत बल्डामा अरे हनुमान 40 सा तो बजपन से हम सब पढ़ते हैं यह हैं जब शुरू करते हैं तो प कोई गडबंदन का कोई दबाव ऐसा कुछ कोच नहीं मेरे घर आई अमन भाई आपन मिल जूलके पढ़ेंगे तो परसनल बात नहीं कर रहा है कोई अलाइन्स का कोई दबाव ऐसा कुछ अरे कमाल करते हैं कॉंग्रेस पढ़ती है राष्टवादी पढ़ती है सभी लोग पढ़ते है शहजाद सवाल ये भी है आप लोग ऐसा तो नहीं कि आप गलत पिछ पर खेल रहे हैं तो कि हाई कोट ने भी कहा कि सारवजनिक जगे पर इस परकार से धार्मिक चीजे करना ये सही नहीं है तो ये जो सारवजनिक रास्तों पर नमाज पढ़ने की जो प्रक्रिया है उसको भी बंद होना चाहिए उसी लिहास से अगर इसी हाई कोट के हवाले का फैसला दे रहे हैं और हाई कोट और सुप्रीम कोट ने नवाब मल माबहन की गाली एक दलिच सांचत को देते हैं इसका भी कोई परिपेक्ष होता है और मैं आपको बोलना चाहता हूं तो देखे इनोंने बाला साइब ठाकरे की बात की, एक ही अमन जी मुझे 30-20 सेकंड दे दिजिए, बाला साइब ठाकरे जी की एक बात सुनाना चाहता हूं, प्लीज कान कोल कर सुनिये. NCP को स्काउंडर कहते थे और अगर मैं उनको याद दिलाओ कि किस प्रकार की भाषा उन्होंने कॉंग्रेस के बारे में कई है, ये तो शायद पता होगा और याद होगा आनन जी को, कि कॉंग्रेस के बारे में सोनिया गांधी के सामने कौन जुकते हैं, ये बाला साइब ठाक पुछलते हुए आज वीर सावरकर जी के लिए जो भारत रत्न मांग करते थे, आज वीर सावरकर जी के अपमान करने वाले लोगों के साथ सत्ना में बैठे हैं, और ये कॉंग्रेस का भी चरित्र देखो, ये मैनिफेस्टों में कहती है, इस एडिशन हटा देंगे, आज ह हिंदू हनुमान चालीसा बोलना चाहता है, तो आज कॉंग्रेस पार्टी जो सेडिशन खतम करना चाहती थी, वो नहीं चाहती थी, सेडिशन अफ़जल गुरु पर लगे, सेडिशन ऐसे लोगों पर लगे, अमर खालीच जैसे लोगों पर, वो आज हिंदूओं पर अमन चोपड़ा जैसे पत्रकारों पर सेडिशन लगाना चाहती है अतुल भाई आपका जबाब अतुल पार्टल कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता है सर एक के कमेंट सबका ले लूँ आनन जी फिर क्योंकि प्रकाश जी भी है मेरे साथ MNS से भी है लेकिन पहले अतुल जी आप का कमेंट विजिशन कर दो